स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Aditya MOTORIDE में और आज हम बात करेंगे BEST 10 BIKES के बारे में जो आपको वन लाख रुपीस के अंदर में इंडियन मार्केट में मिल जाती है। तो यहाँ पर नंबर वन पर आती है T V S Raider one twenty five. Raider one twenty five एक एंट्री लेवल कम्यूटर बाइक है जिसकी यहाँ पर एक्स शोरूम प्राइसिंग है नाइन्टी सेवन थाउजेंड रुपीज़। बाइक का जो लुक्स एंड डिज़ाइन है वो यहाँ पर आप सबको बहुत पसंद आएगा। देखने में बाइक थोड़ी बहुत डिसेंट और थोड़ी बहुत स्पोर्टी लगती है। इसके इलेक्ट्रिकल्स की बात कर लेते हैं तो फ्रंट में आपको L E D D R L, L E D headlights, पीछे आपको एल ई डी टेल लाइट और आपको बल्ब इंडिकेटर्स दिए जाते हैं। इसके टैंक के पास यहाँ पर जो काउल लगे गए हैं वो बाइक को एक स्पोर्टी फील देते हैं। वहीं अगर बात करते हैं इस बाइक के इंजन के बारे में तो यहाँ पर आपको दिया जाता है 124.8 सीसी का सिंगल सिलेंडर इंजन, जिसमें आपको 11.2 bhp की पावर और 11.2 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है और 5 स्पीड मैनुअल गियर बॉक्स आपको यहाँ पर दिया जाता है। 10 लीटर्स की यहाँ पर आपको फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलती है और इस बाइक से आप तकरीबन 60 के एम पी एल तक का माइलेज निकाल सकते हो। इसके सस्पेंशन की बात करें तो सामने यहाँ पर आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलता है और पीछे यहाँ पर आपको मोनोशॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन दिया जाता है। इसमें आपको टायर दिए जाते हैं। फ्रंट में 80 सेक्शन 100 का 17 इंचेस का अलॉय व्हील्स और पीछे आपको मिलता है 100 सेक्शन 90 का 17 इंचेस का अलॉय व्हील। पीछे आपको ड्रम ब्रेक मिलेगा और फ्रंट में आपको 240 mm का डिस्क ब्रेक दिया जाता है। तो मैं कहूँ तो अगर आपका बजट कम है और आपको एक अच्छी दिखने वाली बाइक चाहिए जिसमें आपको डिसेंट माइलेज मिल जाए तो आप टी वी एस रेडर की तरफ भी जा सकते हो। नंबर टू पर आती है हीरो एक्सट्रीम 125R। अभी अभी ये बाइक भारतीय बाजार में लॉन्च हुई है और बहुत ही जल्द इस बाइक ने इंडियन मार्केट में लोगों का दिल जीत लिया है। देखने में बाइक बहुत ही शानदार लगती है, बहुत ही स्पोर्टी लुक्स आपको इस बाइक में दे दिया जाता है। इस बाइक की एक्स शोरूम प्राइसिंग है नाइन्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज़। हालांकि इसका एक सिंगल चैनल एबीएस वाला वेरिएंट भी आता है, लेकिन वो यहाँ पर आपको एक लाख रुपए के ऊपर दिया जाता है, पर आप नॉर्मल वेरिएंट भी ले सकते हो। बाइक का जो लुक्स एंड डिज़ाइन है बहुत ही स्पोर्टी है, देखने में बाइक बहुत प्रीमियम लगती है। तो अगर आपको थोड़ा लुक्स पसंद है बाइक में तो आप इस बाइक के लिए जा सकते हो। इलेक्ट्रिकल्स की बात करें तो फ्रंट में आपको L E D headlights, L E D D R L, पीछे आपको एल ई डी टेल लाइट और एल ई डी इंडिकेटर्स यहाँ पर ऑफर किए जाते हैं। बात कर लेते हैं इस बाइक के इंजन के बारे में तो यहाँ पर आपको दिया जाएगा 124.7 सीसी का सिंगल सिलेंडर इंजन, जिसमें आपको 11.4 bhp की पावर और 10.5 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको 5 मिलने वाले हैं। 10 लीटर्स की यहाँ पर आपको फ्यूल टैंक कैपेसिटी दी जाएगी। बात करते हैं इस बाइक के सस्पेंशन के बारे में तो सामने आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन दिया जाएगा और पीछे आपको मोनोशॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन दिया जाएगा। टायर्स की बात कर लेते हैं तो फ्रंट में आपको 90 सेक्शन 90 का 17 इंचेस का अलॉय व्हील्स मिलेंगे और पीछे आपको 120 सेक्शन 80 का 17 इंचेस का अलॉय व्हील दिया जाएगा। फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल आपको इस बाइक में ऑफर किया जाएगा। हैंडल बार में आपको पकड़ने में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, स्ट्रेट हैंडल बार है तो आप आराम से इसको राइड कर लोगे। बात करते हैं इसके और कुछ फीचर्स के बारे में तो फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक मिलेगा 240 mm का और पीछे आपको ड्रम ब्रेक दिया जाएगा।
और ये जो बाइक है ना, ये है तो वैसे बहुत अच्छी, अगर आप चाहो ना तो इसको ले सकते हो अगर आपका थोड़ा सा बजट अच्छा है। नंबर थ्री पर आती है Honda S P one twenty five. S P one twenty five एक कम बजट की वन ट्वेंटी फाइव सी सी की बाइक है, तो जिनका बजट कम है वो इस बाइक के लिए जा सकते हैं। इसकी एक्स शोरूम प्राइसिंग है नाइन्टी थाउजेंड रुपीज़। बाइक का जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार देखने में बाइक बहुत ही स्टाइलिश लगती है। बात करते हैं इसके इलेक्ट्रिकल्स के बारे में, तो फ्रंट में आपको एलईडी हेडलाइट्स, पीछे आपको बल्ब टेल लाइट और बल्ब इंडिकेटर्स दिए जाते हैं। इस बाइक के इंजन की बात की जाए तो यहाँ पर आपको दिया जाएगा 124 सीसी का सिंगल सिलेंडर इंजन, जिसमें आपको 10.72 bhp की पावर और 10.9 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको पाँच दिए जाएंगे। इस बाइक से आप तकरीबन 65 kmpl तक का माइलेज निकाल लोगे। इस बाइक का जो हैंडल बार है वो यहाँ पर स्ट्रेट है, तो आप तन के बाइक को चलाओगे तो आपको किसी भी तरह का बैक पेन नहीं होगा। यूनिबॉडी सिंगल सीट आपको यहाँ पर दी जाती है, तो आप दो लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलते हैं और पीछे आपको ट्विन शॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन दिए जाते हैं। फ्रंट में आपको 80 सेक्शन 100 का टायर मिलता है और पीछे आपको 100 सेक्शन 80 का टायर दिया जाता है। फ्रंट में आपको 240 mm के डिस्क ब्रेक मिलेंगे और पीछे आपको ड्रम ब्रेक दिया जाएगा और फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल यहाँ पर आपको ऑफर किया जाएगा। तो एक कम बजट में आपको अगर अच्छी माइलेज वाली बाइक चाहिए जिसमें आपको बढ़िया पावर मिल जाए तो आप होंडा एस पी वन ट्वेंटी फाइव की तरफ जा सकते हो। नंबर फोर पर आती है होंडा शाइन। शाइन एक डिसेंट और सिंपल दिखने वाली बाइक है जिसमें आपको बेसिक फीचर्स दिए जाते हैं। बात करते हैं इस बाइक के लुक्स के बारे में, तो देखने में बाइक ठीक ठाक लगती है, तो अगर आपको सिटी में ही कहीं ऑफिस वगैरह जाना है तो आप इस बाइक को ले सकते हो। इसके इलेक्ट्रिकल्स की बात करें तो फ्रंट में आपको हेलोजन हेडलैम्प, पीछे आपको बल्ब टेल लाइट और बल्ब इंडिकेटर्स दिए जाते हैं। इस बाइक में आपको दिया जाता है 123.94 सीसी का सिंगल सिलेंडर इंजन, जिसमें आपको 10.59 bhp की पावर और 11 न्यूटन मीटर का टॉर्क दिया जाता है और 5 स्पीड का गियर बॉक्स आपको यहाँ पर दिया जाता है। 10.5 लीटर्स की यहाँ पर आपको फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिल जाती है। बाइक का जो हैंडल बार है वो अपराइट है और यहाँ पर आपको यूनिबॉडी सिंगल सीट दी जाती है। फ्रंट में यहाँ पर आपको 240 mm का डिस्क ब्रेक दिया जाता है, टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलते हैं और पीछे आपको ट्विन शॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन दिया जाता है। फ्रंट में आपको 80 सेक्शन 100 का टायर मिलता है, वहीं पीछे आपको 80 सेक्शन 100 का टायर दिया जाता है। तो अगर आपको कहीं ऑफिस वगैरह का वर्क करना है और आपको डिसेंट माइलेज चाहिए 55 से 60 किलोमीटर तक का, तो आप इस बाइक को ले सकते हो। नंबर फाइव पर आती है बजाज पल्सर 125। हर महीने इस बाइक की जो सेल्स है वो बहुत ही अच्छी की जाती है क्योंकि काफ़ी लोग इस बाइक को पसंद करते हैं। इस बाइक की एक्स शोरूम प्राइसिंग है नाइन्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ और बाइक का जो लुक्स है वो आपको बहुत ही शानदार दिया जाता है। देखने में बाइक बहुत ही सिंपल और थोड़ी बहुत स्पोर्टी भी लगती है। इसके इलेक्ट्रिकल्स की बात करें तो फ्रंट में आपको हेलोजन हेडलैम्प, पीछे आपको बल्ब टेल लाइट और बल्ब इंडिकेटर्स दिए जाते हैं। इस बाइक में आपको इंजन दिया जाता है 124.4 सीसी का सिंगल सिलेंडर इंजन, जिसमें आपको 11.7 बीएचपी की पावर और 10.8 न्यूटन मीटर का टॉर्क दिया जाता है और इसमें आपको फाइव स्पीड का गियर बॉक्स दिया जाता है। 11.5 लीटर्स की यहाँ पर आपको फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलेगी और आप इस बाइक से तकरीबन 50 के तक का माइलेज निकाल सकते हो। इसमें आपको स्प्लिटेड सीट मिलती है तो आप दो लोग इसमें आराम से कंफर्टेबल होकर ट्रैवल कर लोगे। यहाँ पर आपको सेमी डिजिटल और एनालॉग का मीटर मिलता है और जो हैंडल बार है वो भी अपराइट है तो आपको राइड करने में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। अगेन इस बाइक को आप तभी ले सकते हो मतलब आपके लिए बहुत अच्छी रहेगी अगर आपको ऑफिस वगैरह जाना है, सिटी में राइड करना है और थोड़ा बहुत आप इससे लॉन्ग टूर भी कर सकते हो। फ्रंट में आपको इसमें मिलता है 80 सेक्शन 100 का 17 इंचेस का अलॉय व्हील और पीछे आपको मिलता है 100 सेक्शन 90 का 17 इंचेस का अलॉय व्हील्स। सामने आपको मिलेगा 240 mm का डिस्क ब्रेक और पीछे आपको ड्रम ब्रेक दिया जाएगा। तो ये जो बाइक है ना, ये आपके लिए बेस्ट हो सकती है। नंबर सिक्स पर आती है हीरो ग्लैमर। ग्लैमर एक बहुत ही शानदार बाइक है। हालांकि ये बाइक थोड़ी सी यहाँ पर अंडररेटेड है, लेकिन इस बाइक का जो लुक्स एंड डिज़ाइन है, जो गाड़ी की परफॉर्मेंस है ना, वो यहाँ पर आपको बहुत ही बिंदास दी जाती है। आपको इस बाइक को चलाने में भी मज़ा आने वाला है। जो लुक्स है वो आपको बहुत ही बढ़िया दिया जाता है। सामने आपको एलईडी हेडलाइट्स मिलेगी, बल्ब इंडिकेटर मिलेंगे और पीछे आपको बल्ब टेल लाइट दी जाती है। इस बाइक में आपको इंजन दिया जाता है 124.7 सीसी का सिंगल सिलेंडर इंजन, जिसमें आपको 10.39 bhp की पावर और 10.4 न्यूटन मीटर का टॉर्क दिया जाता है। इस बाइक में आपको फाइव स्पीड का गियर बॉक्स मिलता है और आप इससे तकरीबन 60 के तक का माइलेज निकाल सकते हो। 10 लीटर्स की यहाँ पर आपको फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलती है। सामने आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलता है, वहीं पीछे आपको ट्विन शॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन दिया जाता है। सामने आपको 80 सेक्शन 100 का टायर मिलता है 18 इंचेस का, वहीं पीछे आपको 100 सेक्शन 80 का 18 इंचेस का टायर दिया जाता है। फ्रंट में आपको 240 mm का डिस्क ब्रेक मिलेगा, वहीं पीछे आपको ड्रम ब्रेक दिया जाएगा। तो सिटी यूजेज के लिए ये जो बाइक है ना, ये बहुत ही तगड़ी है। आप इस बाइक के लिए आंख बंद करके जा सकते हो। नंबर सेवन पर आती है Hero Super Splendor. Super Splendor भी एक 125 सीसी की बाइक है, जिसका जो लुक्स एंड डिजाइन है वो यहाँ पर आपको बहुत ही तगड़ा दिया जाता है। इस बाइक की एक्स शोरूम प्राइसिंग है एट्टी फोर थाउजेंड रुपीज़ और जिस प्राइस सेगमेंट में ये बाइक आती है उसमें आपको बढ़िया परफॉर्मेंस, बढ़िया लुक्स और बेसिक फीचर्स दिए जाते हैं। इस बाइक के इलेक्ट्रिकल्स की बात करें तो फ्रंट में आपको हेलोजन हेडलैम्प, बल्ब इंडिकेटर और पीछे आपको बल्ब टेल लाइट दी जाती है। इंजन इसमें आपको दिया जाता है 124.7 सीसी का सिंगल सिलेंडर इंजन, जिसमें आपको 10.72 bhp की पावर और 10.6 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है और यहाँ पर आपको 5 स्पीड का गियर बॉक्स दिया जाता है। 55 के एम पी एल तक का माइलेज आप इस बाइक से निकाल लोगे और 12 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी आपको इस बाइक में दी जाती है। ओवरऑल जो लुक्स है बाइक का वो बहुत ही तगड़ा है। जो हैंडल बार है वो भी यहाँ पर अपराइट है। यूनिबॉडी सिंगल सीट आपको यहाँ पर दी जाती है। सामने आपको दिया जाता है 80 सेक्शन 100 का टायर, वहीं पीछे आपको देता है 90 सेक्शन 90 का टायर और सामने आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन दिए जाते हैं, वहीं पीछे आपको ट्विन शॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन दिया जाता है और इसमें आपको डिस्क ब्रेक भी मिल जाता है, थोड़ी बहुत ब्रेकिंग भी यहाँ पर इंप्रूव हो जाती है। तो 240 mm का डिस्क ब्रेक आपको सामने मिलता है। तो ओवरऑल जिस प्राइस सेगमेंट में ये बाइक आती है उसमें आपको बढ़िया ही चीज़ें दी जाती है, तो आप इस बाइक को भी ले सकते हो। नंबर एट पर आती है T V S Star City Plus. Star City Plus आप सबके लिए एक बहुत ही तगड़ी बाइक हो सकती है, क्योंकि ये बाइक मैं खुद ओन करता हूँ, तो मैं आपको बताऊंगा कि ये बाइक कितनी ज़्यादा अच्छी रहती है। इस बाइक की एक्स शोरूम प्राइसिंग है एट्टी थाउजेंड रुपीज़। बाइक का जो लुक्स एंड डिज़ाइन है वो यहाँ पर आपको बहुत ही तगड़ा दिया जाता है।
सामने आपको हेलोजन हेडलैम्प दिया जाएगा, बल्ब इंडिकेटर दिए जाएंगे और पीछे आपको बल्ब टेल लाइट दी जाती है। बाइक में आपको यूनिबॉडी सिंगल सीट दी जाती है, एनालॉग मीटर आपको यहाँ पर दिया जाता है और जो आपका हैंडल बार है ना वो भी यहाँ पर आपको अपराइट दिया जाता है। इंजन की बात करें तो इस बाइक में आपको दिया जाएगा 109.7 सीसी का सिंगल सिलेंडर इंजन, जिसमें आपको 8.08 bhp की पावर और 8.7 न्यूटन मीटर का टॉर्क दिया जाता है और इस बाइक में आपको फोर स्पीड का गियर बॉक्स दिया जाता है। दोस्तों इस बाइक से आप तकरीबन 75 से 80 के एम पी एल तक का माइलेज निकाल सकते हो। जी हाँ दोस्तों, मैं इस बाइक से इतना माइलेज निकालता हूँ, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि ये बाइक माइलेज के मामले में तो यहाँ पर किंग है। बात करते हैं इसके और कुछ चीज़ों के बारे में, तो यहाँ पर दोस्तों 10 लीटर्स की फ्यूल टैंक कैपेसिटी आपको दी जाएगी। फ्रंट में यहाँ पर आपको 17 इंचेस के अलॉय व्हील मिलेंगे, वहीं पीछे आपको 17 इंचेस के अलॉय व्हील्स दिए जाएंगे और फ्रंट में आपको 240 mm का डिस्क ब्रेक भी दिया जाता है। तो मैं कहूँ तो इस प्राइस सेगमेंट में ये बाइक यहाँ पर किंग है क्योंकि आपको बहुत ज़्यादा अच्छा माइलेज इस बाइक से मिल जाता है। नंबर नाइन पर आती है हीरो पैशन एक्सटेक। ये एक बहुत ही शानदार बाइक है। अभी अभी इस बाइक को रिलीज़ किया गया है और इसकी जो एक्स शोरूम प्राइसिंग है वो है एट्टी फोर थाउजेंड रुपीज़। बाइक का जो लुक्स एंड डिज़ाइन है, जो भी कलर कॉम्बिनेशन है, वो यहाँ पर आपको बहुत ही शानदार प्रोवाइड किया जाता है। सामने आपको एल ई डी डी आर एल और एल ई डी हेडलाइट्स मिलती है, वहीं पीछे आपको बल्ब टेल लाइट और बल्ब इंडिकेटर्स दिए जाते हैं। इस बाइक में आपको फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल दिया जाता है जिसमें आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है और आप अपनी ब्लूटूथ की कनेक्टिविटी भी वहाँ पर कर सकते हो। इंजन इस बाइक में आपको दिया जाता है एक सौ तेरह पॉइंट दो सीसी का सिंगल सिलेंडर इंजन, जिसमें आपको नाइन बी एच पी की पावर और 9.79 न्यूटन मीटर का टॉर्क दिया जाता है और इस बाइक में आपको फोर स्पीड का गियर बॉक्स दिया जाता है। इस बाइक से आप तकरीबन 60 के एम पी एल तक का माइलेज निकाल लोगे और 10 लीटर्स की फ्यूल टैंक कैपेसिटी यहाँ पर आपको दी जाती है। फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन और पीछे आपको ट्विन शॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन दिया जाता है। 80 सेक्शन 100 का फ्रंट में आपको 18 इंचेस का अलॉय व्हील मिलता है, वहीं पीछे आपको 80 सेक्शन 100 का 18 इंचेस का अलॉय व्हील्स पीछे दिया जाता है। फ्रंट में आपको 240 mm का डिस्क ब्रेक मिलेगा, वहीं पीछे आपको यहाँ पर ड्रम ब्रेक दिया जाएगा। तो एक बहुत ही शानदार अगर आपको फीचर वाली बाइक चाहिए जो सिटी राइड में आपको मजा आए चलाने में, तो आप हीरो पैशन एक्सटेक की तरफ जा सकते हो। नंबर टेन पर आती है हीरो स्प्लेंडर प्लस एक्सटेक। ये जो बाइक है इसकी एक्स शोरूम प्राइसिंग यहाँ पर है सेवेंटी नाइन थाउजेंड रुपीज़। बाइक में आपको जो लुक्स एंड डिज़ाइन है वो स्प्लेंडर जैसा ही मिलता है, लेकिन यहाँ पर आपको न्यू ग्राफिक्स दिए जाते हैं और कुछ इलेक्ट्रिकल सेटअप में यहाँ पर चेंजेस किए जाते हैं और कुछ फीचर्स भी यहाँ पर आपको एक्स्ट्रा ऐड किए जाते हैं। तो ये बाइक आपके लिए एक value for money bike हो सकती है। जो लुक्स है वो आपको बहुत ही शानदार दिया जाता है। सामने आपको मिलेगा एलईडी हेडलाइट्स, आपको पीछे मिलेगी बल्ब टेल लाइट और बल्ब इंडिकेटर्स आपको दिए जाएंगे। जो बाइक का हैंडल बार है वो यहाँ पर अपराइट है। बाइक के स्विचेस की जो क्वालिटी वो बहुत ही शानदार है। फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल आपको यहाँ पर दिया जाएगा जिसमें आपको सारी इन्फॉर्मेशन बाइक की दी जाएगी। यूनिबॉडी सिंगल सीट मिलेगी। इंजन इसमें आपको दिया जाएगा 97.2 सीसी का single cylinder air cooled engine, जिसमें आपको 7.9 bhp की पावर और 8.05 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और इस बाइक से आप तकरीबन 70 के एम पी एल तक का माइलेज निकाल लोगे और फोर स्पीड गियर बॉक्स यहाँ पर आपको दिया जाएगा। 9.8 लीटर्स की फ्यूल टैंक कैपेसिटी दी जाएगी। इसके टायर्स की बात करें तो फ्रंट में आपको 80 सेक्शन 100 का 18 इंचेस का अलॉय व्हील मिलेगा, वहीं पीछे आपको 80 सेक्शन 100 का 18 इंचेस का अलॉय व्हील्स दिया जाएगा।
फ्रंट में यहाँ पर आपको ड्रम ब्रेक मिलेगा 130 mm का और पीछे भी आपको ड्रम ब्रेक दिया जाएगा। तो ये थी दोस्तों हमारी 10 बाइक्स जो मैं आपके लिए लेकर आया हूँ, जो आपको एक लाख रुपए के अंदर इंडियन मार्केट में प्रोवाइड की जाती है। तो आप इनमें से कोई भी बाइक पसंद कर सकते हो और अपने नियर बाय शोरूम से बाय कर सकते हो और आप कमेंट करके ज़रूर बताना कि इन दस बाइक्स में से कौन सी बाइक को आप यहाँ पर लेना पसंद करोगे। अभी के लिए thanks, till then wait for my new upcoming videos.